नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Limited में बहुत बड़ी न्यूज अपडेट होकर आज की डेट में आई है और ये न्यूज़ जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Limited में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं। ये न्यूज़ है दोस्तों ऑफिस सेटअप की, यहाँ यानी कि जो Yes Bank Limited का हेडक्वार्टर था अब जो है शिफ्ट होकर जो है वो Mumbai में चला जाएगा। तो इससे कई लोग ये बोल रहे हैं कि सर Yes Bank Limited अपना ऑफिस शिफ्ट कर रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि Yes Bank Limited DHFL की तरफ जो है DHFL की तरह से जो है दिवालिया ना घोषित हो जाए। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि ये ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। और यहाँ पर जो मास्टर प्लान खेला जा रहा है Yes Bank Limited के मैनेजमेंट के द्वारा, उस चीज़ के बारे में मैं आज इस वीडियो में आपके सामने डेटा प्रेजेंट करूंगा। देखिए Yes Bank Limited में न्यूज़ तो बहुत आ रही है, लेकिन शेयर्स बढ़ नहीं रहा, शेयर्स अभी भी फंसा हुआ है चौदह से पंद्रह रुपये के बीच में। लेकिन Yes Bank Limited के जो एमडी एंड सीईओ हैं mister Prashant Kumar, office shift करने से इनको ये फ़ायदा है कि COST कटिंग पर फोकस कर रहे हैं। और चाणक्य नीति भी यही करती है कि यदि आपका समय ख़राब हो और आपको ग्रोथ करना है तो आप खर्चे कम कीजिए, मेहनत ज़्यादा कीजिए। तो यहाँ पर Yes Bank Limited जो है अपने जो नया हेडक्वार्टर है इसका वो Mumbai में शिफ्ट कर रहा है। तो इससे क्या होगा कि COST कटिंग कम हो जाएगी, यानी जो ऑफिस का रेंट देना पड़ता था Yes Bank Limited को हेडक्वार्टर के लिए, उसमें जो है थोड़ी सी कमी आएगी। क्यों? क्योंकि आ, आपको पता होगा कि एक अप्रैल 2021 को रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने बेचा था तकरीबन 1200 करोड़ में, क्योंकि अनिल अंबानी का जो हेडक्वार्टर था सेंटा क्रूज Mumbai में, उसने सेल कर दिया था रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने, तो उसको Yes Bank Limited ने एक्वायर कर लिया था। तो इसी का फ़ायदा उठाते हुए यहाँ पर सेंटा क्रूज जो Mumbai में है Yes Bank Limited की ऑफिशियली और जो नया मैनेजमेंट है वो जो है पूरी तरह से शिफ्ट होंगे वहाँ पर। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि Yes Bank Limited का जो एक्स्ट्रा स्पेंड हो रहा था, जो एक्सपेंडिचर का या जो रूम रेंट का भाड़ा देना पड़ता था, अब जो है कम हो जाएगा। तो इससे कहीं ना कहीं आप देखिए तो लॉन्ग टर्म में Yes Bank Limited के जो नेट प्रॉफिट होगा उसमें जो है ये अहम योगदान देगा, क्योंकि जब खर्चे कम होंगे तो जाहिर सी बात है कि बैंक को जो है प्रॉफिट होगा। आपको बता दें कि वैकेंटिंग टेन फ्लोर पे जो है Yes Bank Limited का नया ऑफिस होगा Mumbai में, ठीक है। और ये एलिफस्टोन एरिया में जो है इसका नया हेडक्वार्टर होगा। और ये जो है इकोनॉमिक टाइम्स ऑफ इंडिया को Yes Bank Limited के जो एमडी हैं मिस्टर प्रशांत कुमार, इन्होंने आज पूरी तरह से ऑफिशियली जो है अनाउंसमेंट भी कर दिया। तो इससे फ़ायदा होगा कि Yes Bank Limited का जो एक्स्ट्रा पैसा जा रहा था रेंटल में वो जो है कम होगा।
और अब दस चौदह जून जून के बाद जितने भी इसके काम होंगे वो जो है सेंटा क्रूज से जो है ऑपरेट होंगे, यानी इसका मेन हेडक्वार्टर जो है सेंटा क्रूज Mumbai में शिफ्ट होगा। तो इससे फ़ायदा यह होगा कि बैंक को थोड़ा सा रेवेन्यू का जो बैंक का जो खर्चा था वो कम हो जाएगा और बैंक जो है प्रॉफिट बुक करेगा। तो Yes Bank Limited की पूरी टीम लगी हुई है कि बैंक को किसी भी तरीके से ग्रोथ किया जाए, चाहे वो डिपॉजिट्स की संख्या की में मायने हो या अलग अलग कंपनियों के साथ डील हो। आपको बता दें कि Yes Bank Limited का जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, इसमें सैंतीस सौ सतासी करोड़ पचहत्तर लाख का भारी नुकसान हुआ है इस क्वार्टर फोर रिजल्ट में। लेकिन Yes Bank Limited का जो डिपॉजिट्स है वो ग्रो हो रहा है। यही कारण है कि Yes Bank Limited का जो मैनेजमेंट है, जब भी उसे कोई अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिल रही है, बैंक जो है उसको कवर करने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो मोबी सफ़र के साथ डील हो, इट कैश के साथ डील हो या फास्ट पे के साथ डील हो। डिजिटल पेमेंट के क्षेत्र में Yes Bank Limited ग्रोथ करता ही जा रहा है, क्योंकि मोबी सफ़र हो गया, पे नियर बाई हो गया, इसके जो रिटेल निवेशक हैं यानी इसके जो रिटेल आउटलेट हैं, ये पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा जो है मोबी सफ़र और पे नियर बाई के हैं। तो इनसे जो ट्रांजेक्शन्स होंगे उस ट्रांजेक्शन जो पर जो आ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा वो कहीं ना कहीं Yes Bank Limited के प्रॉफिट में जो है ऐड करने का काम करेगा। तो यानी Yes Bank Limited यहाँ पर धीरे धीरे जो है आगे की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और जो फंड रेज की प्लानिंग थी वो भी फंड रेज हो चुका है। और Yes Bank Limited का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की जो मीटिंग हुई थी दस जून को, उसमें पूरी तरह से डिक्लेयर कर दिया गया है कि Yes Bank Limited जो है डेप्ट सिक्योरिटी के जरिए जो है दस हज़ार करोड़ का फंड जो है रेज करेगा। तो ये भी एक सक्सेसफुल न्यूज है। और आज की जो दूसरी सबसे latest news है दोस्तों, एन ए आर सी एल यानी कि national asset reconstruction company limited, ठीक है, national asset reconstruction company limited में जो केनरा बैंक है, केनरा बैंक भी आपको पता होगा कि एक गवर्नमेंट बैंक है, भारत का पीएसयू बैंक है, उसका सबसे ज़्यादा Bad Loan यहाँ पर बारह परसेंट का इक्विटी जो शेयर्स है उसमें Bad Loan की जो अपॉर्चुनिटी है वो स्पॉन्सर जिसको किया गया है उसका नाम है केनरा बैंक। केनरा बैंक जो है, जो सरकार की तरफ से जो एआरसी बनाया गया है, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, इसमें जो है टेक ओवर कर रहा है और सारे बैंकों के साथ केनरा बैंक जो है लीड कर रहा है। तो इस लीडिंग सपोर्ट में केनरा बैंक के साथ state bank of India, Punjab national bank, bank of Baroda और अन्य जो पीएसयू बैंक हैं उसमें Yes Bank Limited का भी नाम शामिल है। तो ये सब जो है लीड कर रहे हैं और जो इनका Bad Loan है वो वो, वो, वो जो है एन ए आर सी एल के हवाले किया जाएगा, यानी कि national asset reconstruction company limited के हवाले किया जाएगा और उनकी उन्हीं अकाउंट्स को किया जाएगा जिनका जो है अकाउंट Bad Loan 500 करोड़ रुपए से ऊपर का है। तो आप देखेंगे कि Yes Bank Limited का अमाउंट तो काफ़ी बड़ा है, तकरीबन जो है सत्रह हज़ार करोड़ से ऊपर का Bad Loan पड़ा हुआ है। तो जैसे ही ये रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के द्वारा बैंकों का जो Bad Loan है वो क्लीन होगा तो फिर बैंक में एक नई तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। क्योंकि कल की डेट में जो रिपोर्ट आई थी वो रिपोर्ट आप लोगों ने देखा ही होगा और उस पर मैंने कल वीडियो भी बनाया था। यदि नहीं देखा है तो एक बार प्लीज़ उस वीडियो को जाकर देख लीजिए कि 1.53 लाख करोड़ जो है Bad Loan के रूप में जो है राइट ऑफ किया गया है और ये जो है एनपीए का अमाउंट है तकरीबन डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर जो है इंडियन गवर्नमेंट या इंडियन प्राइवेट बैंक, जो इंडिया में प्राइवेट बैंक है, पीएसयू बैंक है, उनका जो है एनपीए डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर है। तो इन सभी बैंकों ने, जो बैंकों का एसोसिएशन होता है आईबीए यानी कि इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन, उन्होंने सेबी को बताया है कि डेढ़ लाख करोड़ से अधिक उनका एनपीए हो रहा है और तकरीबन 22 अकाउंट्स को अभी तक जो है आइडेंटिफाई किया गया है और इनके जितने भी Bad Loan है वो एनआरसीएल के हवाले कर दिए गए हैं। तो इससे क्या होगा कि national asset reconstruction company limited के तहत जो बैंक जिन लोगों को कर्जा दिए हैं, जिन कंपनियों को कर्जा दिया है और वो कंपनियां अब कर्जा नहीं चुकता कर रही है, उनसे जो है वसूला जाएगा, चाहे उनकी संपत्ति को कुर्क करना पड़ा पड़े या उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी को सील करना पड़े या उनके अकाउंट्स को सीज करना पड़े। तो कहीं से भी एनआरसीएल जो है कोशिश करेगा कि बैंकों का जो Bad Loan है बैंक को वापस किया जाए ताकि बैंक में एक नई जान मिल सके। क्योंकि बैंक अगर धराशायी हो गया तो इंडिया की पूरी इकोनॉमिक जो है तबाह हो जाएगी। तो इसीलिए गवर्नमेंट भी इसके पीछे पड़ा हुआ है, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट कभी नहीं चाहेगी कि बैंक जो है डूबे। Yes Bank Limited का शेयर पिछले साल 6 मार्च 2020 को जब पाँच रुपये पैंसठ पैसे पे आ गया था, उस समय ऐसा लग रहा था कि बैंक डूब जाएगा, लेकिन उस उसके तत्कालीन बार RBI ने एसबीआई को जिम्मेदारी सौंपी थी और पचास हज़ार करोड़ का लिक्विडिटी डाला था। तब बैंक डूबा नहीं तो अब क्या डूबेगा, क्योंकि अब तो बैंक पहले की तुलना में काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है और काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। वहीं चार्ट पैटर्न को रीड करें तो आप पाएंगे कि जो इससे पहले जो 10 परसेंट की तेज़ी आई थी उस कैंडल को अभी ब्रेक नहीं कर पा रहा है और अभी भी Yes Bank Limited का जो शेयर्स है 20 दिनों के मूविंग एवरेज के ऊपर जो है ट्रेड कर रहा है, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। बात करें आज के कारोबार की तो चौदह रुपये पंद्रह पैसे से ओपन हुआ, चौदह रुपये पैंतीस पैसे Yes Bank Limited ने आज अपने डे का हाई बनाया, चौदह रुपये पाँच पैसे आज Yes Bank Limited का लो रहा और चौदह रुपये पंद्रह पैसे पे Yes Bank Limited ने अपनी क्लोजिंग दी। तकरीबन जिस प्राइस से ओपनिंग हुई थी उसी प्राइस पे क्लोजिंग हुई, यानी कल की तुलना में आज जो है पाँच पैसे की तेज़ी देखने को मिली है। बात करें आज के कारोबार की तो छः करोड़ छब्बीस लाख अट्ठासी हज़ार छः सौ छियासी की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से दो करोड़ चौरासी लाख छाछठ हज़ार पाँच सौ सैंतालीस की क्वांटिटी में Yes Bank Limited में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है।
तकरीबन 45.41% के करीब में यहाँ पर Yes Bank Limited में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। लेकिन डिलीवरी उठ रही है, news अच्छी आ रही है, लेकिन Yes Bank बढ़ क्यों नहीं रहा? देखिए Yes Bank में जो काम हो रहा है वो अच्छा हो रहा है और आपने फ्री टेल को देख ही लिया कि किस तरह से नीचे जाने के बाद जंप आया, अपर सर्किट के बाद अपर सर्किट लग रहा है फ्यूचर ग्रुप के शेयर में। तो Yes Bank Limited में भी कुछ ऐसा ही होगा, लेकिन आपको यदि बड़ा पैसा बनाना है तो आपको होल्ड करना पड़ेगा फ्यूचर ग्रुप की तरह, क्योंकि आपने फ्यूचर ग्रुप को देखा कि सबको लग रहा था अब खत्म हो जाएगी, लेकिन फ्यूचर ग्रुप ने बाउंस बैक किया और आज फ्री टेल, फ्यूचर कंज्यूमर, जितने भी फ्यूचर एंटरप्राइजेज हैं सारे के सारे शेयर्स जो हैं अपर सर्किट लगा रहे हैं। तो Yes Bank Limited में भी ऐसा ही होगा, तो प्लीज़ आप होल्ड करके रखिए, आपका पैसा जरूर बनेगा। यदि आपके पास कोई कमेंट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।